अब खबर है पुन्ट से जहां भारतिय सेना ने घर घर जाकर मेडिकल कैम्प लगाया है इस दौरान 120 वर्स की महिला को मेडिकल मदद दी गई लोगों ने सेना की जमकर तारीफ की और कहा कि भारतिय सेना हर समय हमारे लिए खड़ी रहती है और सेवा करती है लोगों के इसोगों करते हैं अब तो आदा खाने है जाए फरो फड़ो का ओड़ों करने है कि अग्याषर का डिशना कि अच्थर लीए कि इस तर सकाया कि आंने अग्या कि आने वक्रता पर यह सिमा वर्ती जो गाहूं है यह हमारे जो सरलाब अटलिन के OR में आते हैं में अपनी उनिट की तरफ से यहां पर मेडिसिन बांटते हैं लोगों को यहां पर चेक अप भी करते हैं जैसे की BP मोनिटरिंग हो गया ब्लेड सूगर चेक करना इस परकार की चेकिंग करते हैं उसके बाद जो बैड पेसेंट है जो जैसे की स्पाइनल कॉर्ड इंजिरी के 2-3 पेसेंट हैं और CKD के BP के बहुत सारे मरीज हैं ओल डेज जैसे के एक दादी यहां पर 120 साल की है उनको भी आके हम समय समय पर यहां पर चेक अप करते रहते हैं मेडिसिन देते रहते हैं मुहमन जाफर है तरफ से मैं यह बताना चाहता हूँ कि जो हमारी बारती सेना 3-3 जियार 10 इंफेंट्री बरगेड सरलाब बटालिन इसकी तरफ से जो लोग गरूम से बार नहीं जा सकते हैं पूंट्स या किसी मेडिकल फैसलिटी से जो मारूम रहते हैं उनके लिए हमारा गोलपूर अजोट और पूनी दारा आज ये गोलपूर में द्वाईयां बांटी जा रही हैं इनको आर्मी की तरफ से जो हमारी 3-3 जियार 10 इंफेंट्री बरगेड सरलाब बटालिन की जानब से जो हो रहा है यह इन्हें के द्वाई बांटने का काम हमारी बारती से ना एक तरफ सीमा सुरक्षा पे हमारी सुरक्षा के लिए सीमा पे तायना समय पे